बागेश्वर धाम बाबा लगातार अपने किन्हीं न किन्हीं कारणों से चर्चाओं में रहते हैं, चाहे वो सोशल मीडिया पर हो, चाहे वह देश की नेशनल मीडिया की खबरों की बात हो। बागेश्वर धाम बाबा अपने चमत्कारों से लेकर अपने बयानों को लेकर और अपने हिंदू राष्ट्र के बयान को लेकर कुछ खासा चर्चाओं में रहते हैं और उनके चर्चाओं में रहने के तमाम बड़े कारण भी हैं। चाहे हाल ही में उनके भाई के ऊपर लगे हुए आरोपों को लेकर उनके ऊपर चर्चाएं आम रही, चाहे उनके दरबार के चमत्कार के लेकर चर्चाएं आम रही, लेकिन अब बागेश्वर धाम बाबा की चर्चाएं कांग्रेस के समर्थन को लेकर कुछ ज्यादा चल रही हैं। जी हां, दरअसल हम आपको बता दें कि सोशल मीडिया पर एक पेपर का वायरल कटिंग बहुत तेज वायरल हो रहा है। एक कटिंग है वो बहुत तेजी से वायरल हो रही है और उसमें दावा किया गया है कि कांग्रेस के समर्थन में बागेश्वर धाम बाबा 121 किलोमीटर की पद यात्रा करेंगे। वैसे तो यात्राओं से भारत का पुराना नाता है, चाहे वो दांडी यात्रा हो, चाहे वर्तमान समय में राहुल गांधी की यात्रा हो, यात्रा से कहीं ना कहीं राजनीतिक गणित बिगड़ने का भी खतरा रहता है। madhyapradesh की अगर बात करें तो madhyapradesh में भारतीय जनता पार्टी के shivrajsinghchouhan की सरकार अपने पूरे चरम पर है और ऐसे में Kamalnath लगातार विपक्ष में बैठे हैं। Kamalnath ही क्या, Kamalnath जिस पार्टी से हैं वो भी विपक्ष में बैठी है, जिसका नाम है Congress. Congress पूरी तरीके से इस वक्त सत्ता में नहीं है, पूरी तरीके से वह प्रयासरत है कि किसी भी प्रकार से सत्ता में आए, लेकिन इसी बीच में सोशल मीडिया पर इस कटिंग अखबार से कहीं ना कहीं भाजपा की नींदें हराम हो गई। अखबार की कटिंग में दावा यहां तक किया जा रहा है कि Kamalnath को ऐसा आश्वासन बागेश्वर धाम बाबा ने स्वयं दिया है, जिसके बाद shivrajsinghchouhan और तमाम नेता बागेश्वर धाम बाबा से इस बाबत बात करने भी पहुंचे थे। हालांकि किस अखबार की यह कटिंग है, किस पत्रकार ने यह लिखा है, किस मीडिया हाउस का ये अखबार है, इसके बारे में कोई बात सामने नहीं आई है। कुल मिलाकर सोशल मीडिया से लेकर तमाम मीडियाओं पर यह चर्चा आम बनी हुई है। ऐसे में bageshwar dham sarkar तक जब ये बात पहुंची तो उनके official Twitter and Facebook page से जो बात बताई गई उसने इस पूरे मामले को स्पष्ट कर दिया। दरअसल बागेश्वर धाम बाबा के फेसबुक अकाउंट से साफ तौर पर यह लिखा गया है कि यह खबर पूर्णतया गलत और भ्रामक है। उन्होंने यहां तक भी कहा कि वो सिर्फ एक राजनीतिक पार्टी का सपोर्ट करते हैं। आप सहज ही अंदाजा लगा सकते हैं अगर आपने बागेश्वर धाम बाबा के तमाम बयानों को सुना हो, पंडित धीरेन्द्र शास्त्री के अगर बयानों को सुना हो, नहीं सुना तो हम आपको बता दें, दरअसल बागेश्वर धाम बाबा का कहना है कि वह सिर्फ हनुमान जी की भक्ति करते हैं और उन्हीं की राजनीतिक पार्टी से हैं और उनका जो, जो निशान है वो भगवा ध्वज, यानी जो हनुमान जी के हाथ में झंडा रहता है। उन्होंने कहा वो ऐसी किसी भी प्रकार को लेकर खबरों का खंडन करते हैं, वह किसी भी राजनीतिक दल को सपोर्ट करने नहीं जा रहे हैं। कुल मिलाकर सोशल मीडिया पर यह वायरल हो रहा वीडियो कहीं ना कहीं Congress के लिए एक बार जान फूंकने वाला तो था, लेकिन बागेश्वर धाम बाबा के इस तरह से मना करने के बाद से जो एक वहां के लोगों की कुछ उम्मीद जती थी, जगी थी, वो भी समाप्त होने का नाम ले ली। कुल मिलाकर इस तरह की फर्जी अफवाहों, फर्जी पोस्टों को जिस तरह से सोशल मीडिया पर वायरल किया जाता है, इसको आप किस तरह से देखते हैं? क्या आपको इस तरह की कोई पोस्ट मिलते ही आप उसे फॉरवर्ड करना शुरू कर देते हैं? क्या है आपके मन में ऐसे ही इस प्रकार की भ्रामक खबरों को लेकर? हमें हमारे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। धन्यवाद।